प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आस्कृता, नो यूर फेट जाती से छत्रिय नहीं, स्वभाव से आदतों से व्यक्ति के अंदर छत्रिय होने के गुण ले आता है एग्रेसिव होना, सासी होना, ताकतवर होना, युद्ध में आगे रहना, चीजों को लीड करना ये गुण भी देता है, ये छत्रिय परसनेलिटी रिप्रेजेंट कर देता है शनी मंगल का संबंद, टेकनलोजी और सेना के खेत्र में सफलता देता है अगर आप टेकनिकल फील्ड में जाना चाहें, या अगर आप सेना के खेत्र में जाना चाहें तो उसमें शनी मंगल का संबंद काफी ज़्यादा असर डालता है और टेकनिकल फिल्ड में या सेना में, आर्मी में, पुलिस में ऐसे छेत्रों में सफलता देता है ये संबंद कठिन समय में जूजने की शक्ती भी देता है अगर आपका समय कठिन चल दहा है, आपका समय नकारात्मक चल दहा है तो उस नकारात्मक समय से आप जूज करके, मेहनत करके, साहस करके, फेस करके आगे निकल सकते हैं, जूज सकते हैं, उसका सामना कर सकते हैं ये ताकत शनी मंगल का संबंद देता है जैसा आपको पहले बताया कि शनी मंगल का संबंध व्यक्ति को आकस्मिक रूप से उचाई पर पहुचा देता है शनी मंगल का संबंध हो तो व्यक्ति आकस्मिक रूप से उचाई पर पहुच जाता है और शनी मंगल का संबंद कभी न कभी व्यक्ति को राजनीती में जाने के लिए प्रेरित करता है और कभी कभी राजनीती में सफलता भी देता है तो शनी मंगल का संबंद उन तमाम छेत्रों में फायदा देता है जहां पर आकस्मिक उतार चड़ाव हो सकता हो जैसे राजनीती है, फिल्म है, शेयर बाजार है, सडन छेत्रों में, स्पेकुलेटिव सेक्टर में शनी मंगल का संबंध सफलता देता है लेकिन रिसर्च के बाद ये समझ में आता है कि शनी मंगल का संबंध आपको क्षत्रिय बनाता है आपकी जाती कोई भी हो, लेकिन आपके अंदर ख्षत्रिय होने के गुण पैदा करता है इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन ता, एल्ट्रिता, know your faith देखिए शनी मंगल का संबंद सुन करके आपको लग रहा होगा कि ये बड़ा नकारात्मक संबंद है, अगर जीवन में आ गया तो दुरघटनाय होंगी, विस्पोट होगा सरजरी होगी, तमाम तरह की दिक्कतें आएंगी अगर शनी मंगल का संबंद कुंडली में है, तो क्या उपाय करेंगे? वाहन चलाने के मामले में, और शस्त्रों के प्रियोग के मामले में हमेशा सावधानी रखिए, वाहन सावधानी से चलाइए, और शस्त्रों का प्रियोग भी सावधानी से करिएगा आग और बिजली की वस्तुवों के प्रियोग में सावधानी रखिएगा क्योंकि यहां पर खत्रा थोड़ा सा आपके लिए बढ़ सकता है आखों और शल्लिच्यकित्सा का हमेशा ध्यान रखिए शनी मंगल का संबंद आखों पर भी असर डालता है और शनी मंगल का संबंद जीवन में सरजरी भी करवाता है तो आखों के प्रियोग में आखों की स्थिती में और शल्लिच्यकित्सा में ऑपरेशन में सरजरी में हमेशा ध्यान रखिएगा नियमित रूप से सूर्य भगवान को जल चढ़ाईएगा अगर शनी मंगल का संबंद है तो सूर्य भगवान को जल चढ़ाने से लाब होगा अधिक से अधिक हनुमान जी की उपासना करियेगा जादा से जादा हनुमान जी की पूजा करियेगा आपके लिए बेहतर होगा और अगर कुंडली में शनी मंगल का संबंद है तो मूंगा और नीलम इन में से आप जो भी पहनना चाहें वो बहुत सोच समझ के पहनिएगा मूंगा मंगल का रत्न है और नीलम शनी का रत्न है शनी मंगल के संबंद में अगर मूंगा और नीलम पहना जाए तो दुरगटना होने की संकट आने की संभावना बनेगी सोच समझ के पहनियेगा काले और लाल वस्त्र एक साथ धारण मत करियेगा आपके लिए बहुत बेहतर होगा तो शनी मंगल के संबंद को लेकर के परिशान मत होईएगा जो उपाय आपको बताए गए हैं जो साथधानिया बताई गई हैं उनका पालन करियेगा और शनी मंगल के संबंद के मामले में एक बात जरूर देखी गई है कि मंगल वार और शनी वार को हनुमान जी की पूजा करने से शनी मंगल के संबंधों की बाधा कट चाती है